अस्सलाम वालेकुम dear YouTube family, I hope you all are doing great. Welcome back to another new video. और आज की वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं dermive oil free moisturizer का, जो कि jenpharm का है और इसकी आजकल बहुत ज़्यादा हाइप है। So as always I am sharing honest review. So आज हम इस प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे। सो स्टे ट्यून, छोटी सी वीडियो होती है, प्लीज़ एंड तक देखा करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। So let's begin to the video. So first of all अगर इसकी पैकेजिंग की बात करूँ तो बहुत ही सिंपल सी है, कार्डबोर्ड की इसकी पैकेजिंग है और ये मैंने एक केमिस्ट स्टोर से लिया है। आप भी किसी अच्छे केमिस्ट स्टोर से इसको परचेज़ कर सकते हैं और इसके प्राइस जो है मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँगी, नाइन हंड्रेड समथिंग है। और बाकी इसके ऊपर इसके वही तमाम चीज़ें जैसे डायरेक्शन अप्लाई करने की, इसके जो भी इंग्रेडिएंट है वो मेंशन है, जैसे हर प्रोडक्ट के बाहर होता है। सो, इसकी जो पैकेजिंग है वो बहुत ज़्यादा सेरेवी जो मॉइस्चराइज़र है उससे मैच करती है। ना सिर्फ पैकेजिंग, आगे जाके मैं आपको मज़ीद डिटेल्स भी बताऊंगी कि क्या क्या चीज़ें जो है इन दोनों मॉइस्चराइज़र में सिमिलर आपको मिलेंगी। सो, इसको जल्दी से ओपन करके मैं आपको इसकी ट्यूब दिखा देती हूँ। एज you can see कि मैंने इस ट्यूब को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है तो थोड़ी सी पिचकी हुई है। सो, वैसे तो मैं इसको सिर्फ टू वीक्स से यूज़ कर रही हूँ, लेकिन टू वीक्स में भी मुझे कैसे रिजल्ट्स मिले हैं मैं आपके साथ वो शेयर करना चाह रही थी। सो, आज मैं इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। बेसिकली इसकी ट्यूब बहुत अच्छी है, इसका कैप बहुत ज़्यादा टाइट है, ट्रैवल फ्रेंडली है, बिल्कुल भी लीकेज वगैरह का प्रॉब्लम नहीं होता। और इसकी जो मज़े की बात मुझे लगी है ना वो ये है कि ये नॉन ग्रीसी नॉन ऑयली है यार, मतलब आपको फेस पर अप्लाई करने के बाद बिल्कुल भी ऐसा चिप चिप वाली फीलिंग नहीं आएगी। Plus it's very light weighted, मतलब एकदम स्किन में लगाया और बस गायब, उसके बाद आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कोई हैवी मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया है जिसने आपके पोर्स को लॉक कर दिया हो या आपके फेस को बहुत ज़्यादा हैवी लुक दे दी हो, ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं होता। बहुत लाइट वेटेड है, टू बी हॉनेस्ट बहुत अच्छी चीज़ मुझे यही लगी इसमें। इसके अलावा जो इसके प्लस पॉइंट्स हैं वो तो अलग बात है, लेकिन सबसे पहली चीज़ जो मुझे अच्छी लगी उसका नॉन ऑयली होना है, जो कि आपको सर्दियों के अलावा गर्मियों में भी अप्लाई करने में हेल्प करेगा। लाइक हम गर्मियों में अपनी स्किन को बिल्कुल मॉइस्चराइज़ नहीं करते because कोई भी मॉइस्चराइज़र लो तो उल्टा ग्रीसी हो जाती है स्किन, लेकिन ये ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं कराता। मैं आपको यहाँ पे अपनी स्किन पे अप्लाई करके बताऊंगी। सिर्फ इतनी सा डॉट लिया है मैंने और आप देखना कि ये कितना अच्छा वर्क करता है। मतलब इतना सा डॉट ना आपकी पूरी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर देता है। बहुत कम क्वांटिटी में यूज़ होता है, बहुत पतला सा इसका टेक्सचर है और आपके पूरे फेस पर बहुत ही अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। गर्दन पे, फेस पे आप थोड़ी सी क्वांटिटी अप्लाई करेंगे and that's it. You can see the glow in my skin, कितने ज़्यादा स्किन ग्लोई लगती है और बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेट नज़र आती है, मतलब प्लम्प स्किन हो जाती है इंस्टेंटली। और उसके बाद अगर आप कोई फाउंडेशन या कोई भी क्रीम लगाते हो ना तो और ज़्यादा अच्छी सी एक फ्लॉलेस स्किन दिखाई देती है आपकी। तो ये बहुत अच्छी बात है यार इसकी, मुझे बहुत अच्छी लगी ये बात इसकी। इसके अलावा जो इसके बेनिफिट्स हैं वो भी बता देती हूँ। उसमें एस पी एफ ट्वेंटी शामिल, जो कि समर सीज़न के लिए तो इनफ नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो एस पी एफ ट्वेंटी इतनी अच्छी कवरेज नहीं देता हमें, जितना कम अज़ कम हमें एस पी एफ सिक्सटी चाहिए होता है गर्मी धूप वगैरह से, यूवी रेज से बचने के लिए। सो एस पी एफ ट्वेंटी जो है नॉर्मल घर के अंदर रहने के लिए अच्छा है, घर के अंदर चल जाएगा, बट गर्मी में चूल्हे के पास या धूप में यूवी रेज से ये हमें अच्छे से प्रोटेक्ट नहीं करता। लेकिन इसके अलावा जो इसमें शामिल है हाइलुरोनिक एसिड और सिरामाइड। हाइलुरोनिक एसिड हमारे स्किन के अंदर जो मॉइस्चर उड़ जाता है वक्त के साथ साथ और हमारी स्किन जो है वो डल लगने लग जाती है, उसको मेंटेन करता है। साथ ही साथ सेरामाइड के भी आपको बेनिफिट्स पता ही है हमारी स्किन के लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशिएंट है। स्किन में इस तरह का बैरियर क्रिएट करता है, आपकी स्किन के अंदर मॉइस्चर को लॉक करके स्किन की डलनेस को और रिंकल्स वगैरह जो आ जाते हैं, एज इफेक्ट हमारे नज़र आने लग जाते हैं, उसको बहुत कम करने में हेल्प करेगा। और डर्माटोलॉजिस्ट टेस्टेड है, इसलिए हर स्किन टाइप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फ्रेगरेंस इसकी इतने मज़े की है, इतनी अच्छी लगती है ना मुझे, जब मैं अप्लाई करती हूँ मुझे इतनी अच्छी फीलिंग्स आती हैं कि यार मैं कोई मज़े वाला प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ। हाँ, अगर किसी की बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है, जिसको परफ्यूम तेज़ हो, जिस प्रोडक्ट में उसे एलर्जी होती है, तो वो बिल्कुल यूज़ ना करें। लेकिन मेरी सेंसिटिव प्लस ऑयली स्किन है तो मुझे तो सूट कर रहा है। सेंसिटिव होने के बावजूद भी मेरी स्किन पे इसने कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं दिखाए, वरना मैं कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ ना तो मेरी स्किन पे पिंपल्स तो अवश्य है निकलना, <laughs> लेकिन इससे नहीं हुआ यार। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी स्किन को भी सूट कर गया, जिसको हर चीज़ ही रिएक्ट कर जाती है, कुछ भी लगाओ तो बस पिंपल पट करके बाहर निकल आता है। लेकिन इसके इस्तेमाल से मुझे बिल्कुल भी ऐसा इशू नहीं हुआ। इस गर्मी में भी, इस तरह के मौसम में भी, मानसून में भी मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ, लेकिन मुझे कोई पिंपल्स नहीं हो रहे। ये बहुत अच्छा लाइट वेटेड है, मतलब दिल चाहता है कि बस लगाते चले जाओ। बहुत अच्छी इसकी फ्रेगरेंस है, बहुत लाइट है। कुछ छोटा सा डॉट लो और पूरे फेस पे स्प्रेड कर दो, देन थोड़ी देर इसको छोड़ दो, ये स्किन के अंदर खुद ही चला जाता है और बिल्कुल चिपचिपा नहीं लगता। और ये jenpharm ने बहुत अच्छा काम किया है हम गरीबों के लिए कि ये सेरेवी जो लोशन है उसके बहुत करीब तरीन बनाया गया है। सेरेवी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, पाकिस्तान में तीन चार पाँच हज़ार तक का मिलता है लोशन। सो मज़े की बात यह है कि काफ़ी ज़्यादा इन दोनों के इंग्रेडिएंट भी सिमिलर ही हैं, इंग्रेडिएंट भी सेम है और फार्मूला भी तकरीबन सेम ही है। तो, तो फिर हम चार पाँच हज़ार वाला मॉइस्चराइज़र क्यों लें जब हमें हज़ार रुपये के अंदर एक मॉइस्चराइज़र मिल रहा है जो सेम वर्क करता है। सो, मेरी तरफ से हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड रिकमेंडेड है। बाकी आपकी अपनी चॉइस है, लेना ना लेना। मेरा काम था आपसे रिव्यू शेयर करना। And to be honest this is not a paid promotion, ये मेरा अपना हॉनेस्ट रिव्यू और मुझे दिल से ये प्रोडक्ट बहुत अच्छी लगी है। So I recommended you guys. So I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा ही हो, थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।